So what's up guys, I hope you're all doing well. Welcome back to Abstract Learning. नदियों के किनारे जो भी इम्पोर्टेंट शहर बसे हुए हैं उनकी चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं गंगा नदी के साथ। गंगा नदी का सोर्स हम सबको पता है, गंगोत्री ग्लेशियर है जो कि उत्तराखंड में है। भगीरथी नदी यहाँ से ओरिजिनेट होती है, जो बाद में यहाँ से भगीरथी आ रही है, यहाँ से अलकनंदा आ रही है, ये मिल के आगे जो ये नदी कहलाती है इसका नाम यहाँ से आगे गंगा पड़ता है। इससे पहले ये भगीरथी है और यहाँ पे ये अलकनंदा है। गंगा नदी का नाम भारत में गंगा है और बांग्लादेश में इसका नाम Padma है। हालांकि वेस्ट बंगाल में अगर आप देखोगे तो इसका नाम Hooghly हो जाता है, Hooghly. अब उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में इसके किनारे पे दो शहर मौजूद हैं, एक ऋषिकेश और एक हरिद्वार। तो ये थोड़ा आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैप है कि यहाँ से बद्रीनाथ से निकल रही है अलकनंदा, अलकनंदा में धौली गंगा आके मिलती है। इतना डिटेल में याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस याद रखो कि देवप्रयाग पे गंगोत्री ग्लेशियर से आती हुई भगीरथी और बद्रीनाथ से आती हुई अलकनंदा मिलते हैं और इससे आगे उसका नाम गंगा पड़ता है। यहाँ पे उसका नाम गंगा है। उत्तर प्रदेश में गंगा के किनारे पे चार इंपॉर्टेंट शहर हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट शहर है Kannauj, फिर Kanpur, फिर Prayagraj और लास्ट वाराणसी। यहाँ पे उत्तराखंड में इसके सोर्स के पास सबसे पहला शहर है ऋषिकेश। ऋषिकेश से ही अगला शहर है हरिद्वार। फिर वो यूपी में एंटर करती है। यूपी में एंटर करती हुई वो सेंट्रल यूपी के पास जब आती है तो उसके बैंक्स के पास प्रेजेंट है Kannauj. Kannauj इतना एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता, Kanpur पूछा जाता है क्योंकि ये बिल्कुल गंगा नदी के किनारे पर है। फिर Prayagraj पूछा जाता है। यहाँ से आती हुई यमुना नदी आके यहाँ पे मिलती है गंगा के साथ। यहाँ पे तीन नदियाँ मिलती हैं, गंगा, यमुना और Saraswati. Saraswati दिखाई नहीं देती, माना जाता है कि Saraswati अंडरग्राउंड फ्लो करती है, वो लुप्त हो चुकी है। अगला शहर है वाराणसी। वाराणसी से आगे जब गंगा बिहार में एंट्री करती है तो सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट शहर है Patna. सबसे इम्पोर्टेंट सिटी है Patna. Patna के बाद आता है मुंगेर, इतना कुछ खास इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद आता है Bhagalpur. पर आप Patna मत भूलना, Patna कौन सी नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे। नेक्स्ट गंगा नदी एंटर करती है बंगाल में, वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में सिर्फ इस इलाके में जब गंगा बह रही है, जब गंगा इस इलाके में बह रही है तो उसका नाम गंगा है। इससे आगे वो दो हिस्सों में बढ़ जाती है, एक साइड वो वेस्ट बंगाल में मूव करती है और एक ब्रांच उसकी बांग्लादेश में चली जाती है। तो जो ब्रांच उसकी वेस्ट बंगाल में मूव कर रही है उस ब्रांच का नाम है Hooghly. ये यहाँ पे मैंने इसका नाम मेंशन किया हुआ है। और जो ब्रांच उसकी बांग्लादेश में चली जाती है और यहाँ पे Brahmaputra से जाके मिलती है, उस ब्रांच का नाम है Padma.
तो यहाँ पे Hooghly नदी के किनारे सबसे पहला शहर है Murshidabad, फिर है Plassey. Plassey तो आप सब जानते ही होंगे, Plassey का युद्ध अंग्रेज़ों और नवाब ऑफ बंगाल के बीच में Plassey का युद्ध हुआ था। उसके बाद है बैरकपुर, यहाँ पे अंग्रेज़ों की छावनी हुआ करती थी। फिर आता है कलकत्ता और कलकत्ता के नीचे है Howrah और बिल्कुल हमारे कोस्ट पे है Haldia का शहर। इनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट अगर मुझे मार्क करने पड़े तो मैं Plassey को मार्क करूँगी, Murshidabad और कलकत्ता यानी Kolkata. Kolkata सुपर इंपॉर्टेंट है। Murshidabad, बैरकपुर, Howrah, Plassey, Haldia ये सबॉर्डिनेट है, पर आपको याद रखने हैं। एंड सिंस हम मैप्स के थ्रू कर रहे हैं तो मुझे लगता नहीं कि इतनी ज़्यादा याद करने में दिक्कत होगी आपको। नेक्स्ट हमारी रिवर है Yamuna. Yamuna के किनारे पांच बहुत फेमस सिटीज़ हैं। स्टार्ट करते हैं Yamunanagar के साथ। जहाँ से Yamuna हरियाणा में एंटर करती है उस सिटी का नाम है Yamunanagar. Yamunanagar से होते हुए वो हरियाणा और यूपी के बॉर्डर पे फ्लो करती है और फिर Delhi में से होते हुए यूपी में एंट्री कर जाती है। यहाँ पे सबसे पहली बात तो ये है कि पहला शहर Yamuna पे है Yamunanagar, उसके बाद है Delhi, सुपर इम्पॉर्टेंट। फिर आता है मथुरा। मथुरा देखो यहाँ पे Yamuna नदी के बैंक्स पे प्रेजेंट है। फिर आता है आगरा और लास्ट इम्पॉर्टेंट सिटी है इलाहाबाद, जहाँ पे Yamuna जाकर गंगा नदी में मिल जाती है और उसके बाद ये गंगा बनकर आगे फ्लो करती है। नेक्स्ट रिवर है हमारी Brahmaputra. Brahmaputra के बॉर्डर्स पर चार सिटीज़ हैं, डिब्रूगढ़, तेजपुर, गुवाहाटी और धुबरी। ये देख लीजिए, यहाँ से ऐसे Brahmaputra एंट्री कर रही है india में। इससे पहले इसका नाम सांगपो होता है, सांगपो। ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है सांगपो। ये चाइना में इसका नाम है, तिब्बत में इसका नाम है। तो यहाँ से ये एंटर करती है india में। india में एंटर करती है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट सिटी इसके बैंक्स पे है डिब्रूगढ़। डिब्रूगढ़ के बाद अगला सिटी है तेजपुर। तेजपुर के बाद नेक्स्ट सिटी है गुवाहाटी और लास्ट इंपॉर्टेंट सिटी है इसके ऊपर धुबरी। इसमें से सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मैं गुवाहाटी को मार्क करूँगी और तेजपुर को मार्क करूँगी। डिब्रूगढ़ आपको पता होना चाहिए, धुबरी याद हो ही जाएगा। धुबरी और डिब्रूगढ़ दोनों थोड़े नॉर्थ ईस्ट टाइप के नाम लगते हैं। और गुवाहाटी तो आप भूलेंगे ही नहीं, सबको पता है गुवाहाटी आसाम में है। पर क्या आसाम की कैपिटल है गुवाहाटी? अगर आसाम की कैपिटल गुवाहाटी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर नहीं है तो क्या है आसाम की कैपिटल, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। नेक्स्ट रिवर है हमारी सोन। सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है और ये अल्टीमेटली बिहार में Patna में जाकर गंगा नदी से मिल जाती है। सोन नदी Amarkantak plateau से निकलेगी और जाकर गंगा नदी में मिलेगी। गंगा नदी आगे चलकर बंगाल की खाड़ी में ख़त्म हो जाती है।
ऑन दी अदर हैंड यहाँ से वेस्ट की तरफ निकलेगी Narmada नदी। Narmada नदी जाकर गिरेगी अरेबियन सी में या अरब सागर में। तो Amarkantak plateau से दो अलग अलग डायरेक्शंस में निकलने वाली दो नदियाँ ओरिजिनेट होती हैं। इंपॉर्टेंट सिटी सोन नदी के किनारे है Patna, जो बिहार में है। यहीं पे जो सोन नदी है वो गंगा नदी के साथ मिलकर आगे गंगा बनकर बहती है। अगली इंपॉर्टेंट रिवर है हमारी Indus रिवर। इंपॉर्टेंट सिटी जो Indus के किनारे है वो है लेह। दूसरी सिटीज़ एक और इम्पॉर्टेंट सिटी है जो पाकिस्तान में है और उसका नाम है हैदराबाद। ये india वाला हैदराबाद नहीं है, ये पाकिस्तान का हैदराबाद है। india में Indus के किनारे एक इंपॉर्टेंट सिटी है जो है लेह। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रिवर है Jhelum. Jhelum के किनारे भारत में एक इंपॉर्टेंट सिटी है जो है Srinagar. Srinagar, Jhelum नहीं भूलना है, बहुत इजी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में बहुत फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। अगली नदी है हमारी Narmada नदी। हमने डिस्कस किया था कि Narmada नदी Amarkantak plateau से निकलती है और ये इस तरीके से वेस्ट की तरफ फ्लो करती हुई यहाँ पे खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है, जो अरेबियन सी से या अरब सागर से कनेक्टेड है। तो इस पे चार इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं। एक Jabalpur है जो मध्य प्रदेश में है, ओमकारेश्वर, मांडला और भरूच। भरूच गुजरात में है। तो ये चार सिटीज़ इंपॉर्टेंट है Narmada के पर्सपेक्टिव से। अगली रिवर है हमारी Tapi. Tapi नदी पे था उकाई डैम, इसीलिए Tapi के ऊपर प्रेजेंट है उकाई नाम का शहर। इसके बाद एक शहर है मांडवी, इतना खास नहीं याद रखने की ज़रूरत। फिर कामरेज, और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो आपको यहाँ पे याद रखना चाहिए वो है Surat. Surat जो है वो Tapi नदी के किनारे पर प्रेजेंट है। यहाँ से आगे जाके Tapi नदी भी खंबात की खाड़ी में गिरती है और फाइनली अरेबियन सी का हिस्सा बन जाती है या फिर अरब सागर का हिस्सा बन जाती है। So guys that was all for today. अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी सीख सकें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।